Hello everyone, welcome back to my channel. तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे। आज के इस वीडियो में आप देखने वाले umbrella Frock की कटिंग और स्टिचिंग। तो इसको चलिए शुरू करते हैं। बस वीडियो को आपको एंड तक देखना है। मैं एक एक मेथड, एक एक स्टेप, फार्मूलाज वगैरह सब बताने वाली हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम इसमें टॉप पार्ट की कटिंग करेंगे और ये फैब्रिक जो मैंने लिया हुआ है टॉप पार्ट के लिए लिया हुआ है। तो जो मैं umbrella Frock बना रही हूँ इसमें अस्तर भी लगेगा, तो सेम अस्तर का भी काटने का सेम वही तरीका है। तो पहले हम मेन फैब्रिक कटिंग करेंगे। इसको मैंने डबल फोल्ड कर लिया है और जो भी हमारे मेज़रमेंट है उसको निशान लगाना शुरू करेंगे। तो सबसे पहले मैं शोल्डर का निशान लगाऊंगी। शोल्डर जो है मेरा यहाँ पर तेरह इंच है। तेरह इंच का हाफ हो गया साढ़े छः इंच। तो मैं साढ़े छः इंच पे निशान लगा दूँगी। देखिए इस तरीके से रखते हुए साढ़े छः इंच पे निशान लगा देंगे। अब ये आर्मोल का निशान लगाएंगे हम। ये आ गया सात इंच पे आर्मोल, इस तरह से। अब हम यहाँ पर चेस्ट का निशान लगाएंगे। तो जितना भी यहाँ पर है मैं टोटल रख रही हूँ eight and half inch. Eight and half inch हो गया हमारा चेस्ट का मेज़रमेंट। बाकी एक इंच का फैब्रिक करीब बचा हुआ है तो वो मार्जिन के लिए हो जाएगा। ये देखिए एट एंड हाफ इंच हमने ले लिया है और बाकी मार्जिन में चला जाएगा। तो हम कट नहीं करेंगे इसको। आर्मोल वाले पार्ट को राउंड कर लेंगे। ये देखिए यहाँ से इसे राउंड कर लेंगे हल्का सा और हाफ इंच के करीब शोल्डर यहाँ से डाउन कर लेंगे। उसके बाद टॉप की लेंथ हमें कितनी रखनी है वो देख लेते हैं। तो टॉप की लेंथ मैं यहाँ पे चौदह इंच रख रही हूँ। तेरह इंच तैयार चाहिए मुझे, हाफ इंच ऊपर सिलाई में चला जाएगा, हाफ इंच नीचे से। तो तेरह इंच हमें तैयार मिल जाएगा। फोर्टीन इंच पे मैंने निशान लगा दिया है और जो भी एक्स्ट्रा होगा उसे हम कट कर देंगे। अब हम यहाँ पे अट्ठाईस इंच कमर था, उसका चौथाई सात इंच आ गया, सात पे निशान लगा देंगे इस तरह से रखते हुए। ये देखिए बाकी मार्जिन हमारा हो जाएगा एक इंच। ये देखिए एक इंच मैंने मार्जिन ले लिया है यहाँ से, ये हो गया। और नीचे वाले पार्ट से टॉप के हल्का सा राउंड कर देंगे। देखिए हाफ इंच के करीब ऊपर से करते हुए ऐसे राउंड कर देंगे। अब मैं इसकी कटिंग कर लूँगी। तो हमने ये एक पार्ट की कटिंग कर ली है। फ्रंट और बैक हमें दोनों चाहिए, तो सेम एज it is एक और फैब्रिक इसके ऊपर देखिए ऐसे एक और फैब्रिक रख लिया है मैंने, सेम एज it is बिल्कुल उसी के ऊपर कटिंग कर लूँगी रख के। और देखिए फ्रंट और बैक पार्ट के हमने टॉप की कटिंग तो कर ली है, अब नेक की लगाएंगे निशान यहाँ पर। चौड़ाई देखिए मैंने तीन इंच ले ली है, गहराई मैं सीधा रखते हुए दो इंच पे निशान लगा दूँगी। तो ये बैक पार्ट का हमारा नेक कटिंग हो गया है, बैक पार्ट है ये।
ये हो गया। अब हम लेंगे फ्रंट वाला पार्ट और फ्रंट वाले पार्ट के नेक की कटिंग करेंगे। देखिए ये हो गया। ये फ्रंट वाला पार्ट है, अच्छे से पहले सेट कर लेते हैं। अगर आपका फैब्रिक जो है जॉर्जेट वगैरह है तो पिनअप कर लें, ज़्यादा आसानी होगी। तीन इंच चौड़ाई ले लिया, गहराई इस तरीके से तिरछा रखते हुए मैं सात इंच में निशान लगाऊंगी। ये देखिए इस तरह से सात इंच तिरछा रखते हुए मैंने लगाया है। जितना आपको सही लगे डीप उतना आप निशान लगा सकते हैं, बस आपको तिरछा ही रखना है इंची टेप को अपने गले पे और निशान लगा लेना है। देखिए इस तरीके से अब मैं इसकी कटिंग कर लूँगी। राउंड नेक में रख रही हूँ फ्रंट में। और अगर आपको गले का मेज़रमेंट लेना, कटिंग करना और सिलाई करना वगैरह नहीं आता है तो मैंने एक सेपरेट वीडियो डाला था, उसे भी आप देख सकते हैं। और देखिए फ्रंट जो आर्मोल होता है थोड़ा डीप होता है, तो हाफ इंच के करीब अंदर की साइड फैब्रिक दबाते हुए मैंने इसकी कटिंग कर दी है। तो ये हो गया हमारा फ्रंट वाला टॉप की नेक भी बना दिया हमने, आर्मोल भी डीप कटिंग कर दिया है। और अब हमें क्या करना है, इसके नीचे अस्तर लगाना है। तो अस्तर वाला फैब्रिक के ऊपर रखते हुए इसको सेम एज it is बिल्कुल इसी तरीके से इसको रखते हुए फैब्रिक पे कटिंग कर लेना। देखिए तो ये हो गया अस्तर का फैब्रिक, इसके ऊपर रखते हुए मैं इसको कटिंग कर लूँगी। देखिए फ्रंट वाला पार्ट मैंने रख लिया है, same as it is back वाला पार्ट भी रख लूँगी और इसकी कटिंग कर लेंगे। अच्छे से एडजस्ट कर लेंगे जहाँ से एडजस्ट हो रहा होगा। अगर आप फैब्रिक इसमें ढंग से रखेंगे तो आप फैब्रिक बचा भी सकते हैं, वेस्ट नहीं होगा आपका फैब्रिक अगर ढंग से सेट करेंगे तो। ऐसे ही मैंने देखिए एक फ्रंट पार्ट कटिंग कर लिया अस्तर के साथ, बैक पार्ट भी कटिंग कर लेंगे, दोनों कटिंग कर लिया है मैंने। और इसका जो बॉटम वाला पार्ट मैंने कितना रखा था वो हम देख लेते हैं। तो देखिए बॉटम वाला जो पार्ट मैंने जो चौड़ाई रखी थी वो सात इंच थी, जैसा कि आपको याद होगा, और एक इंच मार्जिन था। सात इंच है और एक इंच मार्जिन था। अब हम नीचे वाले पार्ट को कटिंग करेंगे। तो देखिए इस तरीके से फैब्रिक है, तो इसको सबसे पहले हमें डबल फोल्ड कर लेना है। मैं आपको थोड़ा ढंग से स्क्रीन को थोड़ा ढंग से मैं कर लेती हूँ, उसके बाद दिखाती हूँ किस तरीके से है, पूरा स्क्रीन में आ जाएगा। सबसे पहले हमें डबल फोल्ड कर लेना है फैब्रिक को। अर्ज देखिए इस फैब्रिक की ज़्यादा है, तो इस तरीके का umbrella Frock बनाने के लिए आपको ज़्यादा अर्ज का फैब्रिक लेना होगा, वरना जब आप राउंड कटिंग करेंगे तो नीचे की साइड आपको फैब्रिक को जॉइंट लगाना पड़ेगा। अगर आप ज़्यादा अर्ज का फैब्रिक लेंगे तो आपको नीचे से कोई जॉइंट नहीं लगाना पड़ेगा। तो डबल फोल्ड करके फैब्रिक को बिल्कुल हर एक कोने से अच्छे से सेट कर लेना, कहीं से मुड़ा ना हो, कुछ ना हो, कहीं से आ, कोई सिलवटें ना आ रही हो, अच्छे से चेक कर लेना। ये देखिए फैब्रिक को मैंने देखिए अच्छे से डबल फोल्ड कर लिया है। अब आपको देखिए पूरा दिख रहा होगा। तो डबल फोल्ड करने के बाद किसी भी एक कोने से, किसी भी एक एंगल से, आप यहाँ से चाहें तो फोल्ड कर लें, किसी भी एक एंगल से। तो मैं इस तरीके से इसे फोल्ड कर ले रही हूँ, अच्छे से इसको सेट कर लूँगी, बिल्कुल कहीं इधर उधर ना हो। और सेट कर लेने के बाद इसको इस पर हम निशान लगाना शुरू करेंगे। तो यहाँ पर हमें कमर का निशान लगाना है और नीचे हम पूरा लंबाई पूरा घेर लेंगे, लंबाई का निशान जितना भी हमें आ रहा आएगा वो। तो यहाँ पर अब हम कमर का निशान लगाएं। कमर का निशान लगाने के लिए जैसे कि हमने हाफ जो हमने देखा था सात इंच आया था, चौथाई जो टोटल होता है वो होता है अट्ठाईस इंच। तो अट्ठाईस का चौथाई हो गया सात इंच। तो हमने सात इंच कमर का निशान लगाया था और एक इंच हमने मार्जिन दिया था। तो टोटल देखिए मैं एट इंच पे निशान लगाऊंगी इस तरीके से रखते हुए। मार्जिन भी हमें चाहिए तो एट इंच पे मैं ऐसे निशान लगा लूँगी, ये देखिए। और निशान लगाने के बाद दोनों किनारे से हम नापेंगे कितना आ रहा है। किसी एक किनारे से आप नाप ले, देखिए यहाँ पर दस इंच आ रहा है। तो ऐसे राउंड घुमाते हुए टोटल इसको हम ऐसे सर्कल कर लेंगे इस तरीके से, ये देखिए। तो ये हमने निशान लगा लिया है। और जब हम इसकी कटिंग करेंगे ना तो कम से कम एक इंच ऊपर से कटिंग करेंगे, देखिए, क्योंकि इस पे तो सिलाई लगेगी जो हमने निशान लगाया है, बट मार्जिन चाहिए हमें, तो कम से कम एक इंच ऊपर से रखते हुए इस तरह से कटिंग कर लेंगे। ये हो गया। अब इसके नीचे से हम घेर की जितनी भी लंबाई चाहिए हमें उसका निशान लगाएंगे। तो यहाँ पर टोटल जो देखिए घेर आ रहा है वो आ रहा है सत्ताईस इंच, और सत्ताईस इंच में पूरा इस तरह से नापते हुए पूरा घेर निशान लगा लूँगी इस तरह से। तो इस तरीके से राउंड राउंड घुमाते हुए हम पूरा निशान लगा लेंगे। ये देखिए ये हो गया। और जो हम अस्तर वाला फैब्रिक लेंगे ना, जो घेर के लिए जिसके नीचे अस्तर लगेगा, उस फैब्रिक को हमें रखना है इससे थोड़ा सा छोटा, मतलब कम से कम आप चार पाँच इंच छोटा ही रखें ताकि अस्तर नज़र ना आए साथ में, इसके थोड़ा सा ऊपर रहेगा तो कवर्ड रहेगा। तो ये हो गया। देखिए अब एक किनारे यहाँ पर इसकी जॉइंट है तो उसकी भी हम कटिंग कर लेंगे यहाँ से ऐसे। उम्मीद है यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। सारे फार्मूलाज आपके सामने मेंशन्ड है, उसको आप देख सकते हैं। और मैंने कोशिश करी है कि मैं आपको एक एक स्टेप अच्छे से समझाने की कोशिश करूं। इससे पहले भी मैंने एक umbrella Frock की कटिंग और स्टिचिंग की वीडियो डाली थी, बहुत लोगों को डाउट था और बोला था कि बना के आप दोबारा दिखाइए। और एक डबल सर्कुलर umbrella Frock की कटिंग किस तरीके से करते हैं वो भी मैंने डाला था, आप लोगों ने काफ़ी पसंद भी किया था उसको। अगर आपको डबल सर्कुलर umbrella Frock करना, कटिंग और स्टिचिंग करना सीखना है तो उसे आप वीडियो को देख सकते हैं।
तो देखिए अस्तर वाला फैब्रिक है, सेम बिल्कुल ऐसे ही इसकी भी फोल्डिंग करनी है और स्टिचिंग कटिंग करनी है। तो देखिए मैंने डबल फोल्ड कर लिया है फैब्रिक को। देख सकते हैं आप मेरे रूम में कितना मैस हो रहा है। ये वीडियोस बनाते समय ऐसे ही होता है। देखिए अब मैं क्या करूँगी, ये umbrella Frock जो है इस तरीके से जो हमने बनाया है मेन फैब्रिक पे उसको रख लेना है और सेम एज it is वैसे ही निशान लगाना है। अगर आप नहीं चाहते कि नीचे कोई जॉइंट लगाना पड़े तो आप ज़्यादा अर्ज वाला ही फैब्रिक लें umbrella Frock की कटिंग और स्टिचिंग करने के लिए। और अगर आप आपके पास ज़्यादा अर्ज का फैब्रिक नहीं है तो आपको जॉइंट नीचे लगाना पड़ेगा, तो उसमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप जॉइंट नीचे लगा सकते हैं। ये देखिए मैंने यहाँ से निशान लगा दिया रख कर इसके ऊपर, सिंपल है बहुत। और इसको कम से कम थोड़ा सा दो तीन इंच आप ऊपर रख कर निशान लगाएं। तो देखिए मैं नाप लेती हूँ, सत्ताईस इंच उसकी लंबाई थी मेन फैब्रिक की, और यहाँ पर इसकी लंबाई मैं रख लेती हूँ छब्बीस इंच रख रही हूँ मैं, क्योंकि नीचे से कम से कम एक इंच के करीब फोल्ड हो जाएगा तो खुद ही एडजस्ट हो जाएगा। आप चाहें तो अगर आपके पास फैब्रिक कम है तो और छोटा भी रख सकते हैं, क्योंकि वो अस्तर में ही जाना है तो उससे कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो सिंपल मैं बिल्कुल सेम निशान लगाते हुए इसको भी कटिंग कर लूँगी। देखिए मैंने ये कटिंग कर लिया है, घेर कितना अच्छा आ रहा है। ये तो सिंगल सिंगल सर्कुलर ये है फ्रॉक है। अगर डबल सर्कुलर आप बनाएंगे तो पूरा मतलब एकदम पूरा सर्कल घेर आता है, वो तो बहुत ही खूबसूरत लगता है। खूबसूरत ये भी लगता है बट उसमें घेर ज़्यादा होता है। तो देखिए ये हो गया, तो इस तरीके से आ जाएगा, इसके ऊपर ये नीचे अस्तर हो जाएगा। टॉप पार्ट और नीचे के umbrella Frock की यानी कि स्कर्ट की भी हमने कटिंग और कटिंग कर ली है। अब बच गया इसकी स्लीव्स की कटिंग, तो स्लीव्स की कटिंग भी देख लेते हैं। फैब्रिक को मैंने डबल फोल्ड कर लिया है। सबसे पहले यहाँ पर हम निशान लगाएंगे सेवन इंच, ये देखिए ऐसे रखते हुए सेवन इंच का निशान लगाएंगे यहाँ से, और यहाँ से थ्री इंच का निशान लगाएंगे इस तरीके से रखते हुए, ये हो गया। और उसके बाद एक स्ट्रेट लाइन इस तरीके से मिला देंगे, ये देखिए। और अब हम इसको हल्का सा एस शेप राउंड घुमाते हुए इस पर डिज़ाइन बनाएंगे। सबसे पहले देखिए नाप लिया हमने, लाइन कितनी लंबी है, आठ इंच थी, उसका हाफ किया हमने और इस तरीके से शेप दे दिया, ये देख सकते हैं आप। अब यहाँ पे लंबाई जो स्लीव्स की आ रही है पंद्रह इंच आ रही है, मैं पूरी रख ले रही हूँ। बॉटम यहाँ पर छः इंच है तो छः इंच मैं पूरा रख ले रही हूँ और इसको हम मिला लेंगे ऐसे, ये देखिए।
तो ये हो गया हमारा sleeves. Same as it is मैं एक और इसका पेयर कटिंग कर लूँगी। ये सिंगल पेयर मैंने कटिंग किया हुआ है। तो दोनों ही कटिंग कर लेने के बाद देखिए मैंने इस एक दूसरे के ऊपर ऐसे रख दिया इनको और बीच वाला जो पार्ट है आ, आर्मोल का उसको इस तरीके से रख के कम से कम हाफ़ इंच के करीब डाउन अंदर साइड करते हुए कटिंग कर लेना। ये देखिए ऐसे पहले स्लीव्स को कट कर लेना, उसके बाद एक दूसरे के ऊपर रखने के बाद इस तरीके से कटिंग कर देना है। तो स्लीव्स की भी कटिंग हो चुकी है। अब हमें करना है इसकी स्टिचिंग। तो स्टिचिंग देख लेते हैं। सबसे पहले अब हम इसमें नेक की स्टिचिंग करेंगे और बाकी स्लीव्स और फिर नीचे वाला पार्ट। तो देखिए सबसे पहले देखिए ये बैक पार्ट है, बैक पार्ट का अस्तर है, सीधा वाला पार्ट रखना है अंदर की साइड और उल्टा वाला पार्ट आ गया ऊपर की साइड। अब हमें पहले नेक की स्टिचिंग करनी है, ऐसे मिलाते हुए ये देखिए हाफ इंच से भी कम फैब्रिक दबाते हुए सिल लेना है। ये ध्यान रखना है कि सीधा वाला पार्ट फैब्रिक का अंदर की साइड होना चाहिए। देखिए इस तरीके से इसे भी रख लेना है और यहाँ से भी इसको स्टिच कर लेना है। तो मैं इसको स्टिच करके लाती हूँ, उसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए मैंने स्टिच कर लिया है, ब्लैक फैब्रिक है, उतना पता नहीं चल रहा है, इसको स्टिच कर लिया मैंने। और सिलाई न कट पाए इसका ध्यान रखना और छोटे छोटे नॉचेस लगा देने हैं। और अब हम इसको पलट लेंगे। देखिए सीधा वाला पार्ट आ गया आगे की साइड इस तरह से, ये आ गया। और इसके किनारे किनारे भी हम सिलाई लगाएंगे बट अभी नहीं। तो ये देखिए मैंने सीधा वाला पार्ट इसको भी कट कर लिया है, सीधा वाला जो है फ्रंट पार्ट जो है सिल लिया है इसको, इसमें छोटे छोटे कट्स लगा देंगे और इसको भी पलट लेंगे। तो इसको भी मैं पलट ले रही हूँ। सीधा वाला पार्ट देखिए इसका भी आ गया बाहर की साइड। तो सबसे पहले तो इसे किनारे किनारे पे हमें सिलाई लगा लेनी है, फ्रंट वाले पार्ट में ही किनारे पे हमें सिलाई लगानी है। ये हो गया, सेट हो गया अच्छे से। तो इसके किनारे पे मैं सिलाई लगा लेती हूँ, उसके बाद हम बैक वाले पे लगाएंगे शोल्डर जोड़ने के बाद। तो देखिए ये हो गया, सिलाई मैंने लगा ली है। और सबसे पहले तो यहाँ पे किनारी हम सिल लेंगे ताकि किनारी इधर उधर ना हो, आर्मोल जोड़ते समय दिक्कत ना आए। तो जैसे आप स्लीव्स के और नेक के ऊपर आप सिलाई लगा लें, उसके बाद साइड जो है उसका जॉइंट कर लें। तो मैंने दोनों साइड जॉइंट कर लिया है स्लीव। अब हम देख लेते हैं शोल्डर की स्टिचिंग कैसे करेंगे। देखिए बैक वाला पार्ट है, किनारी सिला नहीं है, उल्टा करके हमने रख लिया बैक वाले पार्ट को। सीधा वाला पार्ट फ्रंट का देखिए ऊपर की साइड है। अब इसको ऐसे खोल लेना है, देखिए ऐसे खोल लेंगे, इसको अंदर वाला साइड में लेंगे फ्रंट वाले पार्ट को और ऐसे मिला लेंगे। अब हम इसको सिल लेंगे ऐसे रखते हुए। ये हो गया।
ये देखिए इस तरीके से रखते हुए इसको सिल लेंगे। तो बहुत ही आसान है इसको सिलने का। सिंपल इसको हम इस वजह से सिल रहे हैं ऐसे क्योंकि यहाँ पे कोई किनारी कुछ भी नज़र नहीं आएगा, फिनिशिंग बहुत ही अच्छी होगी। सिर्फ हम इसी वजह से सिल रहे हैं। आप चाहें तो सिंपल प्लेन दोनों को मिलाते हुए भी सिल सकते हो, जैसे शोल्डर सिलते हैं वैसे भी सिल सकते हैं। वैसे आपको क्या लगता है ये मेथड इजी है या टफ, नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वैसे मुझे लगता है ये बहुत ही इजी मेथड है और मैंने अच्छे से बताने की कोशिश भी की, आपको समझ में आया हो। शोल्डर का एक पार्ट मैंने जोड़ लिया है, सेम उसी तरीके से ये दूसरा पार्ट भी मैं जोड़ लूँगी। तो इस तरीके से इसे हमें सिल लेना है इसको। ये देखिए सिलाई लग गई। अब इसको पलट लेंगे हम। पलट लेने के बाद ये देखिए इस तरीके से ये आ गया। फ्रंट पार्ट ऐसे है और बैक पार्ट ऐसे है। इसमें कोई सिलाई नज़र नहीं आ रही, किनारे कोई नज़र नहीं आ रही है। बहुत ही सिंपल और बहुत ही आसान है। और अब मैं इसके बैक वाले पार्ट पे किनारे किनारे से सिलाई चलाते हुए इसको पक्का कर लूँगी इस तरह से। टॉप के फ्रंट वाले पार्ट की हमने किनारी सिल दी थी, ऐसे ही मैं बैक वाले पार्ट की किनारी भी सिल दे रही हूँ ताकि ये इधर उधर ना हो। और अच्छे से सेट कर लेने के बाद ही इस पर सिलाई लगानी, फैब्रिक का ध्यान रखना इधर उधर ना हो। तो देखिए इस तरीके से दूसरा साइड भी मैं सिल दूँगी इसकी किनारी। और जब हम आर्मोल सिलेंगे तो इसको अगर फैब्रिक इस तरीके से दोनों किनारे से सिला रहेगा तो सिलने में आसानी होगी। अब हम इसमें जॉइन कर लेंगे आर्मोल। ये देखिए अब इसमें हमें आर्मोल जॉइन करना है। तो ये हो गया आर्मोल वाला पार्ट हमारा। सबसे पहले इसमें हमें किनारी जॉइन करना है। ये फ्रंट वाला पार्ट है, देखिए जहाँ पे डीप कटिंग हो रखी है। तो सबसे पहले बॉटम की स्टिचिंग करेंगे यहाँ से। किनारी मैंने जॉइन कर ली है। अब हमें देखना है इसमें फ्रंट वाला पार्ट कौन सा है आर्मोल का। ये देखिए यहाँ पर डीप आ रहा है ना ये कटिंग, तो इसको हमें देखना है फ्रंट वाले पार्ट में ये जॉइंट हो जाए। जहाँ से डीप इसकी कटिंग हो रखी है आर्मोल को, उसको ये देखिए यहाँ पर है ये, तो इसको हम इसमें जॉइंट करेंगे इस तरह से रखते हुए। तो इस तरीके से रखते हुए पूरा सिल लेंगे नीचे तक, इस तरीके से मिलाते हुए।
एक साइड हमने आर्मोल को जॉइन कर लिया है, ये देख सकते हैं आप। और सेम एज it is दूसरी साइड भी हमें जॉइन कर लेना है, आर्मोल को किनारे ही स्टिच कर लेना है। तो देखिए कर लिया हमने दोनों साइड। अब हम लगाएंगे फिटिंग का निशान। तो यहाँ पर बॉटम की फिटिंग हमें कितनी रखनी है वो देख लेते हैं। मुझे यहाँ पे रखनी है चार इंच, बाकी जो भी एक्स्ट्रा होगा एक इंच की मार्जिन रखते हुए मैं कटिंग कर दूँगी, उसकी बाद में छाँट दूँगी उसको। अब हम देखिए यहाँ से निशान लगा लेंगे, दोनों साइड से दो दो इंच की मार्जिन दे देंगे। ये देखिए यहाँ से, यहाँ से दो इंच और यहाँ से दो इंच, ये हो गया। अब हम इसको सिल लेंगे इस तरीके से। मैं आगे की साइड निशान बढ़ा दे रही हूँ, देखिए। तो इसको हम सिल लेंगे मिलाते हुए, बिल्कुल निशान पे रखते हुए। स्टिचिंग कर लेने के बाद एक इंच का मार्जिन रखते हुए जो भी एक्स्ट्रा फैब्रिक था स्लीव्स वाले पार्ट में मैं उसको कट करके अलग कर दे रही हूँ यहाँ से भी। ये देखिए ये हो गया। और दूसरी साइड भी सेम एज it is सिल लेंगे। देखिए टॉप पार्ट हमने सिल लिया है और हमारी कमर तेरह इंच हमें तैयार चाहिए थी, तो तेरह इंच पे हमने निशान लगाया, टोटल छब्बीस इंच है। ये देखिए तेरह इंच रेडी है ये। तो उतना ही हम निशान लगा लेंगे फ्रॉक वाले पार्ट में, अस्तर वाले में भी सेम उतना ही निशान लगाएंगे और जो मेन फैब्रिक है उस पर भी। दोनों साइड से मैं डेढ़ डेढ़ इंच का मार्जिन दे दे रही हूँ। ये देखिए इतना है, तो दोनों साइड से डेढ़ डेढ़ इंच का निशान लगा दूँगी इस तरीके से रखते हुए। यहाँ से डेढ़ इंच और यहाँ से डेढ़ इंच। और जब हम इसकी सिलाई करेंगे, देखिए पूरा तेरह इंच आ गया कमर। तो जब हम इसकी सिलाई करेंगे, देखिए पहले एक्स्ट्रा फैब्रिक ज़रा धीरे धीरे हमें कम करते जाना है किनारे तक। और जब हम किनारे सिलेंगे तो पहले सिंगल सिलाई, फिर दोबारा से एक बार और सिलाई, क्योंकि तिरछा जब फैब्रिक हो तो एक साथ आप डबल सिलाई नहीं लगा सकते। देखिए यहाँ से सेम इसमें भी मैं ऐसे ही निशान लगा लेती हूँ। उल्टा वाला साइड मैंने रख लिया है, इसमें भी डेढ़ इंच इधर से और डेढ़ इंच यहाँ से, तो ऐसे निशान लगा लिया है हमने टोटल। और उसके बाद इसमें भी ऐसे नीचे तक हमें पहले दोनों को बिल्कुल अलग अलग सिल लेना है हमें। ये देखिए थोड़ा एक्स्ट्रा था तो मैंने थोड़ा कम कर दिया, दो इंच कर दिया है इसको, क्योंकि जो मेन फैब्रिक है थोड़ा खिंचता है, लाइक्रा टाइप ऑफ फैब्रिक है ये। तो देखिए पहले क्या करा मैंने, यहाँ पे किनारी से लिया, सिंगल सिलाई लगा रही हूँ मैं अस्तर वाले पे। देखिए सिंगल सिलाई लगा रही हूँ ऐसे इस तरह से।
सिंगल सिलाई लगा लेने के बाद चारों में मतलब दोनों फ्रंट बैक फ्रंट बैक अस्तर वाला भी और मेन वाला भी, ऐसे लगा लेने के बाद सिंगल सिलाई लगा ली हमने। अब इसके ऊपर हमें एक बार देखिए ये हो गया, एक बार और फोल्ड, ऐसे सिलाई लगा लेना है। तो ये हो गया अस्तर वाला फैब्रिक और ऐसे ही हमें मेन वाले फैब्रिक दोनों पे भी सिंपल ऐसे ही बिल्कुल सिलाई लगा लेना है। और एक साथ आप डबल फोल्ड ना करें वरना प्रॉब्लम हो जाएगी, क्योंकि ये जब फैब्रिक तिरछा हो तो बिल्कुल एक साथ डबल सिलाई नहीं लगाते हम, सिंगल पहले लगाएंगे फिर दोबारा एक बार और लगाएंगे, तभी फिनिशिंग बहुत अच्छी आएगी और सिलाई तभी हो पाएगी, वरना पूरा कपड़ा मुड़ जाएगा। तो सिंगल ही सिलाई लगाना, उसके बाद एक बार और। तो देखिए ये हो गया। अब हमने मार्जिन का निशान लगाया था उसे सिल लेना है नीचे तक। पहले एक्स्ट्रा फैब्रिक जो है सिलेंगे, धीरे धीरे नीचे कम करते चले जाएंगे इस तरह से। ये देखिए ये हो गया कम, हाफ इंच का मार्जिन हो गया। इस तरीके से नीचे तक मिलाते हुए सिल लेंगे और ऐसे ही दूसरी साइड भी सिल लेंगे हम। और ऐसे ही मेन फैब्रिक पे भी मैं सिल लूँगी बिल्कुल। और उसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ क्या करना है इसमें। ये हमारा टॉप पार्ट, देखिए ये टॉप पार्ट हो गया, ये हो गया बॉटम वाला पार्ट जिसका अस्तर है। और ये यहाँ पे हमने किनारी देखिए यहाँ पे एक्स्ट्रा जो है कट कर दे रही हूँ और ऐसे ही रखना है, इसको पलटना नहीं है हमें। उल्टा वाला साइड देखिए ऊपर की साइड ही है। और ये हो गया फ्रंट पार्ट, तो फ्रंट में जो ऊपर रहेगा तो इसको हमें सीधा कर लेना है, बट अस्तर वाला फैब्रिक सीधा नहीं करना, वैसे ही रखना है। और इसको इसके अंदर डाल लेना है इस तरह से। ये देखिए ऐसे हमने डाल लेना है इसको, ये डाल लिया है। और उसके बाद जो टॉप वाला पार्ट है उसको हमें सीधा कर लेना है और इसके साथ अच्छे से एडजस्ट कर लेना है सिलने के लिए। देखिए पहले नीचे से बराबर कर लेंगे अच्छे से, फैब्रिक ऊपर नीचे ना हो बिल्कुल भी। और इसको मैं सीधा कर लेती हूँ। और अब इसको मिलाते हुए नीचे किनारे से किनारे को मिलाते हुए इसको पिनअप कर लेंगे और इसके बाद पूरे में इसमें हम सिलाई लगा देंगे। और इसका जो फाइनल लुक जो बनकर रेडी हुआ है वो भी मैं आपको अब दिखा देती हूँ लास्ट में। ये देखिए इस तरीके से इसको पिनअप कर लेंगे पूरा।
अब मैं इसको सिल लेती हूँ और इसका फाइनल लुक देखिए इस तरीके से आया है। बिल्कुल फिटिंग बहुत ही अच्छी आई, जिस तरीके से हमने नाप वगैरह सारा लिया था और उसी तरीके से बिल्कुल तैयार हुआ जैसा हम चाहते थे। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी, आपको ये umbrella Frock बनाना समझ में आया नहीं आया, नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अच्छी वीडियो में बस इतना ही, thank you.